अनुज को पता चला कौन सा राज, anupama ने क्यों मारा डिम्पल को एक जोरदार तमाचा, अनु के आगे क्यों गिड़गिड़ाए Pakhi और toshu, अनु कैसे करेगी अनुज से अपने प्यार का इजहार। आइए स्टारप्लस के इस फेमस शो की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचाएं। नमस्कार, मैं हूं हिमानी और आप देख रहे हैं Instafeed. वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले प्लीज हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। सीरियल के लेटेस्ट एपिसोड में जहां एक तरफ anupama Pakhi और toshu की बदतमीजी के बारे में सोचती है, तो वहीं दूसरी तरफ Pakhi अचानक अजीबोगरीब फैसले लेने वाली अनु को ही उसकी हालत के लिए दोष देती है। अगली सुबह बा और बापूजी को सहारा देते हुए अनु आशा भवन में सबको उठाती है और अनुज बा से आरती करवाता है। नौकरी ढूंढते हुए परेशान हो चुका अनुज उसका साथ देती हुई anupama को एक राइवल कंपनी के जॉब ऑफर के बारे में बताता है। अनु के पूछने पर वो नौकरी के बिना ना जी पाने की बात कहता है और वो उसे समझाती है। साथ ही अचार पापड़ भी बेचने का फैसला करती है। डिम्पल और डॉली को घर के कामों में मदद करने को कहकर वो टीटू और नंदिता को लेकर Dimpy को कसकर डांट भी लगाती है। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसका हाथ उठ गया? नंदिता के पैर फिसलने पर तपिश उसे संभाल लेता है, लेकिन ये सब देख रही डिम्पल अपना आपा खो देती है और नंदिता को जोरदार थप्पड़ मारती है, जिसके बाद पूरे आशा भवन में भूचाल आ जाता है। अनु के पूछने पर उसे अनुज और बापूजी तक को टॉन्ट मारते हुए जब वो नंदिता के कैरेक्टर पर सवाल करती है, तब anupama बौखलाकर Dimpy को एक तमाचा जड़ती है और उसे आईना दिखाती है। पर क्या Dimpy की सोच बदल पाएगी? कयास लगाए जा रहे हैं कि आने वाले एपिसोड्स में अनुज को सागर और मीनू के रिश्ते का सच पता चल जाएगा। ऐसे में घबराए दोनों उसे अपने दिल का हाल सच सच बता देंगे। अनुज को तो इस रिश्ते से कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन वो उन्हें खुद अनु के पास जाकर ये सच बताने को कहेगा, क्योंकि उसे पता है कि अगर ये बात anupama को किसी और से पता चली तो उसका दिल दुखेगा और बात भी बिगड़ सकती है। ऐसे में कब सच का पर्दाफाश करेगा हमारा ये नया कपल? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक होटल में झूठे बर्तन धोने और दोस्तों के ताने सुनने के बाद पारितोष और Pakhi के पास रहने का कोई ठिकाना नहीं बचेगा। ऐसे में थक हार कर और खून का घूंट पीते हुए दोनों बिगड़ैल औलादें वापस आएंगी आशा भवन की चौखट पर। वो अनु से माफी मांगते हुए दोबारा बदतमीजी ना करने की anupama की धमकी को मानेंगे और नाक रगड़कर आशा भवन में दोबारा आने की गुहार लगाएंगे। लेकिन क्या ही होगी किसी बड़े तूफान से पहले की शांति? तो इस समय अनु चारों तरफ से मुश्किलों से घिरी हुई है और उसे नहीं पता कि एक बड़ा भूचाल भी उसका इंतजार कर रहा है। ऐसे में सागर और मीनू का सच पता लगने के बाद कहानी एक बहुत बड़ा मोड़ भी ले सकती है। कहा तो ये भी जा रहा है कि जल्द ही anupama अनुज से अपने प्यार का इजहार भी करेगी। कैसे और कब, जानने के लिए Instafeed के पेज पर जाएं और घंटी के निशान को दबाएं ताकि हर वीडियो के साथ हर ताजा अपडेट आपको सबसे पहले मिले।